हालो बच्चों जैसे कि कल मैंने बताया था टाम सायर के बारे में यह एडवंटुर आफ टाम सायर ुखा है मार्क ट्रेंड ने और यह माड़ेन Waar kipa की बूक इडवंट्र आफटाम अंसलिये गये है ओन नो एंसर टॉम नो एंसर पर हुट पॉलिए जो है टॉम की मोसी है और वो टॉम को बुला रही है पॉल डॉम को आवाज देती है और यह कोई उत्तर मिलता है वेर, च़ीह इंड हर दोगाइं, आपने आप से फूछति हैं कि वो कहा हो सकता है he must be somewhere here, उसे यहीं कहीं होना चाहिए, she went to the door, looked out into the garden and then shouted again, tom tom, वो दरवाजे तक गई, फिर बाहर जाके बगीची में देखा, फिर चिलाके कहा, tom tom, tom को बुलाया, no answer, कोई उतन नहीं मिला, the old lady stood there thoughtfully, वो बुड़ी औरत, मतलब उनकी मौसी जो थी, unpoly, वो महाँ खड़े होकर उस खोचने लगी, suddenly she heard a sound behind her, अचानक उन्होंने अपने पीछे एक आवाज सुनी, she turned round quickly, वेतेजी से पीछे घूमी, there was tom near the cupboard door, वहाँ पर tom था, अलमारी के दर्वाजे के पास, there was jam all around his mouth, और उसके मूँ में चार ओर jam लगा हुआ था, इसका मतलब वो क्या कर रहा था, तर् रहे मों में jam लगा हुआ था, what have you been doing? Aunt Polly asked angry, Aunt Polly गुसे से पूछती है कि तुम क्या कर रहे हो, when tom did not answer, she went down, लेकिन tom तो कुछ नहीं बोला, उसने कोई उतर नहीं दिया, जब उसने कोई उतर नहीं दिया, she went down, वागे कहने लगी, you have been stealing the jam again, फिर तुम फिर से jam चुरा रहे ह हो, दुबारा jam चुरा रहे हो, don't tell me that you have not, यह मत कहना कि तुमने ऐसा नहीं किया है, have not I told you, haven't I told you, hundred times to keep away from that cupboard, क्या मैंने तुम से सैकुड़ बार नहीं कह चुकी हूँ, कि जो है, इस अलमारी से दूर रह करो, where is my stick, मेंती छड़ी कहा है, Aunt Polly took her stick and raised it high, उसको मारने के लिए अंट पॉली ने अपनी छाड़ी उठाई और उसको उपर उठाया, she was about to strike, Tom had, वो उसको उपर मारने वाली थी, प्रहार करनी वाली थी, कि Tom इंदम से चीखा, look behind you aunt, shouted Tom, Tom ने चिला कर कहा, कि अपनी पीछे देखो auntie, चाम मौसी से कहा, अपनी पीछे देखो, Aunt Polly look behind her, Aunt Polly अपने पीछे देखा, this was Tom's chance, ये टाम के लिए मौका था, उसके लिए एक मौका मिला, कि he rushed out of the house, और वो घर से बाहर भाग गिया, he climbed over the fence, soon he was far away, चार दिवारी के उपर चड़के, वो बाहर चला गया, और वो दूर चला गया, जल्दी ही वो वहां से चला गया, Aunt Polly was angry, but she had to love, आन पॉली गुसे में थी, लेकिन ये देखर के उनने हासी आ गई, he is a bad boy, she said to herself, उन्होंने अपने आप से कहा है, बहुत बुरा लड़का है, but I love him, लेकि मैं उसे प्यार करती हूं, he is my poor dead sister's boy, वो मेरी बचारी मृतक बहन का बेटा है, and I must look after him, और मुझे उसकी करनी चाहिए, I don't like to hit him, but I have to, मुझे उसको मारना अच्छा नहीं लगता है, लेकि मुझे उसे मारना पड़ता है, if I don't punish him, he will grow plagy and wicked, अगर मैं उसे दन नहीं दूंगी, तो वो आसी हो जाएगा, दुष्ट हो जाएगा, yes I must be strict, तो मुझे कठोर होना चाहिए, मतलब उसके सत्ती कोई दयान ही दिखानी चाहिए, सतानी करने पर, unpolisized, मुझे गहरी सांस ली, I will have to punish him for stealing the jam, मुझे उसे jam चुराने के दन देना चाहिए, बठाओ, लेकिन कैसे, वो सोचने लगे कि उसको आप कैसे दन दे, क्या सजाते है, I know tomorrow is Saturday and there is no school on Saturdays, उसने कहा कि मुझे बता है कि कल सटर डे है और सटर डे को स्कूल बंद रहते हैं, स्कूल नहीं होते है, the boys have a holiday, और लड़कों की कल चुट्टी रहेगी, but I will make Tom work, लेकिन मैं Tom से काम कराऊंगी, मतलब उसको चुट्टी कान देव खाने दूंगी, उससे काम कराऊंगी, that will punish him, और इस से उसको सजा मिले की, the next day was Saturday, अगला दिन Saturday था, the school was set, school बंद थे, all the boys in the village were free, गाउं की सभी लड़के, स्वतंदर से मतलब उनकी शुट्टी थी, school नहीं या रहा था, तो वो कुछ भी कर सकते थे, it was a beautiful day, एक सुंदर दिन था, the sun was shining and the birds were singing, फूरज चमक रहा था और चिडिया गीत गारी थी, मतलब वो चह चाहा रही थी, the trees and flowers look so fresh and lovely, पेड़ पौधे और जो फूल थे, वो सब बहुत तरो ताजा और प्याले दिखाई पढ़ रहे थे, Tom of course wanted to go for swimming, इतने अच्छे मौसम में, Tom बेसक जो है, swimming की लिए जाना जा चाहता था, वो भी तैरने की लिए जाना चाहता था, all the other boys were going, क्योंकि सारे और लड़के पी जो है, वो तैरने की लिए जाना चाहते थे, वो सब तैरने जा रहे थे, Tom came sadly out of the house, अब इसके बाद क्या होता है, कि Tom बहुत दुखी होकर की घर से बाहर निकलता है, क्यों क्योंकि उसकी आन्ट ने उसको काम दे दिया था, in one hand he held a long breast, उसके एक हाथ में एक लंबा सा breast था, in the other he carried a bucket which was full of white was, और दूसरे हाथ में क्या था, एक बाल्टी थी, जिसमें चूना भरा वो था, सफेदी भरी हुई थी, his aunt was making him white was the fence, उसकी आन्ट ने उससे कौन सा काम दिया था, मौसी ने, चार दिवारी की पुताई का काम दिया था, fence में इस क्या होता है, चार दिवारी, the, tom looked sadly at the fence, tom ने दुखी हो करके चार दिवारी को देखा, how high it is, how long it is, यह कितनी उची है और यह कितनी लंबी है, he thought, उसने सोचा, indeed the height of the fence was 9 feet and its length was 30 yards, उसने सोचा, इसकी वास्तों में इसकी जो उजाई होगी, वो 9 feet की होगी, और इसक his brush into the, into the white was, tom ने अपना जो brush है, वो वाइट वास में डाला, he draw it slowly across the fence, उसने जो है, चार दिवारी पर एक खलका सा निसान मनाया, मतलब एक brush ऐसे मारा उस पर, दिवाल पर, it made a very small white mark, इससे बहुत चोटा सा सफेद चिंड बना उस पर, tom ट्राइट अगें, tom ने दुबारा कोशिस की, another very small white mark, दुबारा फिर से वही, जब एक चोटा सा ब्रस लगाए, तो चोटा सा निसान बन गया, tom sat down on size heavily, tom बैठ गया और जो है, गहरी-गरी सास लेने लगा, he took out of the, out, all the things that he had in his pocket, उसने क्या किया, उसकी जेब में जितनी भी चीजें थी, सब कुछ बाहर निका काल के रखा, सब, उसमें क्या क्या था, he had some marbles, उसके पास कुछ कंचे थे, काच की गोलिया, some pieces of strings, and two or three broken twice, कुछ जो है, टूटी-फूडी चीजें और कुछ दो-तीन टूटे-फूटे खिलोने थे, no one will whitewash the fence for these, he thought, उसमें सूचा कि इन चीजों के लिए, मतलब इन चीजो को ले ले कोई, और इसके बदले कोई चार्दिवारी की पुताही करने के लिए नहीं तयार होगा, no, I must think of a better plan, he thought and thought, उसमें सोचा कि मुझे, जो है, कुछ और सोचना चाहिए, मुझे कुछ और योधना बनने चाहिए, सोचता गया, सोचता गया, soon he had an idea, तो उसके एक अपना ब्रेस उठाया और फिर से कथिन परिश्रम करने लगा, मतलब यह वास्तर में वह उताही करने लगा, कि कोई आया और देखे कि बहुत कड़ी महनत कर रहा है, तो उसका एक मित उदर से निकला, Ben Rogers was coming down the street, Ben Rogers उसी गली से आया, बाहर, Tom ने इसको देखा तो, लेकिन उ उसने ऐसा बहाना बनाया कि उसने उसके उसको देखा, इने उसको ध्यान ही नहीं दिया, he worked harder than he worked, Ben Rogers को देखकर कि बहुत कथिन परिश्रम करने लगा, Ben Rogers को लगे कि बहुत बढ़िया काम कर रहा है, Ben was eating an apple, उसमें Ben एक सेप खा रहा था, he looked very happy, बहुत खुस दिखाई दे र Ben Rogers अपने आपको दिखा रहा था कि जैसे कोई बहुत बड़ा जहाज चला रहा हो, और उसका captain हो, he was giving order in Lord Vice and the ship was obeying him, अपने आपको एक जहाज का कप्तान समझ रहा था, और ऐसे captain आदेश देता है, जहाज को चलने के लिए, वैसे ही वो अपने आपको लग रहा था कि वो आ जहें, he Tom के पास आया, he came up to Tom, Tom के पास आया, he rubbed his eyes, अपनी आखें उसने मली ऐसे, why Tom, he cried in great surprise, you are working, उसने आश्यर से पूछा Tom से, क्यो Tom, तुम काम कर रहे हो, Tom said nothing, he went on with his white washing, Tom ने सुना सक कुछ लेकर उसने बोला कुछ नहीं, और जहें, अपना पताई का काम करता गया, he looked very interested in his work, अपने काम में उसने ऐसा दिखाया कि उसको अपने काम में बहुत मज़ा आ रही है, Tom ने Ben को ऐसा दिखाया कि उसको काम करने बहुत मज़ा आ रही है, Tom, you are working, Ben repeated, Ben ने फिर से पूछा, दुमारा उससे पूछा, क्या तुम काम कर रहे हो, oh, it's you Ben, I did not notice you, तो Tom ने कहा, I am just going for a swim, you don't want to come, do you, मैं तो तैरने के लिए जा रहा था, क्या तुम नहीं आना चाहते, you like working, don't you, तुम काम कर रहे हो, तुमें काम करना पसंद है, है न, ऐसा ही है न, आज बच्चों हम यही तक बढ़ाएंगे, जिसे कि आप इसको दुबारा पढ़ सकें, उसको अपने आप से उसकी हिंदी निकाल के पढ़ सकें, और नहीं समझ में आए न, तो फिर से मेरा वीडियो एक बार फिर से देख ले न, जिसे यहां तक कि हिंदी आपको अच्छे से समझ में आ जाए, और अगले बार जब हम इसके आगे वाला पार्ट पढ़ाएंगे, ठीक है?